हेलो मेरे प्यारे भाई लोगों, कैसे हो आप सब लोग। चलिए दोस्तों, आज आप लोगों के लिए लाया हूँ मैं टेन uttarakhand gk से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। आपको कितने आंसर आते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता देना। देखो मैं दो बारी क्वेश्चन को रिपीट करूंगा, उतने में ही आपका आंसर निकल जाना चाहिए, है ना। ऐसा ना हो मेरे दोस्त की ऑप्शन देखने पड़े आपको, ठीक है। ऑप्शन के ऊपर अगर आप अभी तक डिपेंड हो तो इसका मतलब ये है कि आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में रह जाओगे एग्जाम में, ठीक है। क्योंकि uttarakhand gk तो आपको ऐसे आना चाहिए कि क्वेश्चन आपने पढ़ लिया तो उसका सटीक आंसर आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किसने महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा में भाग लिया था? किसने महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा में भाग लिया था? I hope दोस्त सबका आंसर है जो वो ऑप्शन डी निकल रहा होगा, भैरव दत्त जोशी, ठीक है। भैरव दत्त जोशी ने महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा में भाग लिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गढ़ केसरी नाम से प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी थे। गढ़ केसरी नाम से प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी थे और मुझे लगता है इसमें तो किसी का गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, अनसुईया प्रसाद बहुगुणा गढ़ केसरी नाम से जाने जाते हैं। और कुमाऊं केसरी अगर आपको याद होगा तो बद्रीदत्त पांडे जी है ना, कुमाऊं केसरी बद्रीदत्त पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के स्वतंत्र होने के समय गढ़वाल का राजा कौन था? भारत के स्वतंत्र होने के समय गढ़वाल का राजा कौन था? गढ़वाल का राजा कौन था उस समय सभी को पता है। अंतिम राजा कौन था? मानवेंद्र शाह था। I hope सबका आंसर ए निकला हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी जी किस स्थान पर बहुत दिनों तक रुके थे? भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी जी किस स्थान पर बहुत दिनों तक रुके थे? सभी को पता है, कौसानी बागेश्वर में रुके थे। बारह दिन का प्रवास उन्होंने वहां पे किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी राज्य किस तिथि को उत्तर प्रदेश में सम्मिलित हुआ? टिहरी राज्य किस तिथि को उत्तर प्रदेश में सम्मिलित हुआ था? एक अगस्त उन्नीस सौ उनपचास। एक अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को टिहरी राज्य उत्तर प्रदेश में सम्मिलित हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस में निम्न में से किस स्थान पर सरयू नदी तट पर कूली बेगार ना देने की शपथ ली गई थी? ठीक है, तो कूली बेगार प्रथा का अंत कहाँ, कब हुआ और कहाँ हुआ था, ये दोनों चीज ऑप्शन में आपको देखने को। उन्नीस सौ इक्कीस में कूली बेगार प्रथा का अंत हो गया था, कहाँ? सरयू नदी के तट पर। सरयू नदी कहाँ है? तो आपको पता है बागेश्वर में, ठीक है। बागेश्वर में किस किस नदी का संगम है? सरयू नदी का है, गोमती का है और अदृश्य सरस्वती नदी का संगम देखने को मिलता है बागेश्वर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को किसका निधन हुआ? चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को किसका निधन हुआ? तो सभी को याद होगा मेरे भाई, श्रीदेव सुमन जी का निधन हो गया था चौरासी दिन। और टिहरी को एक जिले के रूप में गठित करने में इनका बहुत बड़ा योगदान है श्रीदेव सुमन जी का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्ट की घटना किस वर्ष हुई? सल्ट की घटना किस वर्ष हुई? ऑप्शन ए पाँच सितंबर उन्नीस सौ बयालीस को सल्ट की घटना घटित हुई थी। सल्ट कहाँ है? तो अल्मोड़ा में है। सल्ट कहाँ है? अल्मोड़ा में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किस वर्ष शुरू हुआ? अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किस वर्ष शुरू हुआ? तो ऑप्शन ए 1871 में अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन हुआ था, ठीक है, 1871 में अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन हुआ। सबसे लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, महात्मा गांधी जी ने अनासक्ति योग टीका कहाँ लिखी? महात्मा गांधी जी ने अनासक्ति योग टीका कहाँ लिखी थी? तो गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी। कौसानी, कौसानी बागेश्वर में महात्मा गांधी जी ने अनासक्ति योग टीका लिखी थी। 12 दिन का प्रवास उन्होंने यहाँ पे किया था और कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड महात्मा गांधी जी ने कहा था, ठीक है। आई होप दोस्तों सभी भाई लोगों ने लगभग सही आंसर दिए होंगे और जिन भाई लोगों के अगर गलत भी हो गए होंगे तो राइट आंसर आपको पता चल चुका है, ठीक है। इसी तरह की वीडियोस आगे भी पाने के लिए तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाता हूँ आप लोगों के लिए। Thank you so much.